सभी विद्यार्थियों का SV children ACADEMY RAWLA Mandi के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। कक्षा 10 विषय सामाजिक विज्ञान और अध्याय चल रहा है हमारा 8 नंबर, जिसका नाम है जल संसाधन। जल संसाधन में कुछ परियोजनाएँ हमने पढ़ ली थी, जैसे हीराकुंड है, भाखड़ा है, दामोदर। अब हम पढ़ते राजस्थान में बहुउद्देशीय जल परियोजनाएँ। नंबर एक आती है चंबल घाटी परियोजना। जानते हो हमारे राजस्थान की सबसे लंबी नदी है वो चंबल नदी है। तो चंबल घाटी परियोजना यानी ये मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना, एक तो ये ध्यान रखना। अब मैं आपको बताता हूँ, राजस्थान मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना चंबल नदी पर उन्नीस सौ तिरपन में प्रारंभ हुई। इस नदी के प्रवाह से भूमि अपरदन और बाढ़ के कारण तथा अन्य संबंधित आपदाओं से होने वाली हानि से बचाव के लिए तीन चरणों में प्रारंभ की गई। इस योजना के प्रथम चरण में मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में, मध्य प्रदेश का एक मंदसौर जिला है, वहाँ गांधी सागर बांध बनाया और नहर प्रणाली का निर्माण किया गया है। द्वितीय चरण में राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में रावत भाटा नामक स्थान पर, राजस्थान में चित्तौड़गढ़ है ना, चित्तौड़गढ़ जिला में रावत भाटा परमाणु संयंत्र भी लगा है, तो नामक स्थान पर राणा प्रताप सागर बांध और तीसरे चरण में कोटा बूंदी जिले की सीमा पर जवाहर सागर एक पिकअप बांध है। ठीक है, पिकअप बांध का मतलब गहराई से इस तरह का बांध बना है कि जल को लिफ्टों से उठाना पड़ता है। और विद्युत गृह का निर्माण किया गया है। कोटा बैराज से राजस्थान में नहरों के माध्यम से सिंचाई की जाती है। यानी चंबल नदी पर चार बांध हो गए। एक तो दोबारा देख लो, मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में है, दूसरा चित्तौड़गढ़ के रावत भाटा में है, तीसरा कोटा बूंदी सीमा पर जवाहर सागर बांध है और चौथा है कोटा बैराज कोटा में, जहां से विद्युत उत्पादन नहीं होती बल्कि क्या होती है, सिर्फ नहरों से सिंचाई होती है। अब बहुत ही प्रसिद्ध एक परियोजना आ जाती है हमारी इंदिरा गांधी नहर, जिसके कारण आज हमारे खेतों में अन्न उत्पादन हो रहा है और हम विकसित है, हर चीज़ हमें सुविधा उपलब्ध है। ये पश्चिमी राजस्थान है ना, हनुमान गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, ये सब संपन्न क्यों है इंदिरा गांधी के कारण, खास करके गंगानगर तो गंग नहर और इंदिरा गांधी के कारण खास करके। ठीक है, राजस्थान का अन्न भंडार कहते हैं श्री गंगानगर जिले को, बस इसी कारण पढ़ लेते हैं। इसका पहले नाम राजस्थान नहर था, अब इसका नाम हो गया इंदिरा गांधी नहर परियोजना। तो राजस्थान में थार मरुस्थल में पेयजल आपूर्ति, व्यर्थ भूमि के उपयोग और अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर आबादी बसने के उद्देश्य से सतलज और रावी के संगम पर, कौन सी? सतलज और रावी। ठीक है, वैसे ये सतलज नहीं है यहाँ पे, ध्यान रखना, मिस्टेक से सतलज का रावी और व्यास है, ध्यान रखना, रावी और व्यास नदियों के संगम पर स्थित हरिके बैराज से इस नहर को निकाला गया है। यह नहर भारत की नहीं बल्कि एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित नहर है, यानी मानव के द्वारा इसका निर्माण किया गया, पक्की नहर है ये। इसकी कुल लंबाई छह सौ उनचास किलोमीटर कुल, ठीक है, जहाँ से रावी व्यास के हरिके हरिके बैराज से निकलती है। आपने नाम सुना क्या हरिके हरिके बैराज में, हरिके डैम में पानी छोड़ दिया क्या, नाम सुना ना वहाँ से।
तो इसकी कुल लंबाई छः सौ उनचास किलोमीटर है, जिसमें से छः एक सौ उनहत्तर किलोमीटर तो ये पंजाब में चलती है, बहती है, चौदह किलोमीटर हरियाणा में और शेष राजस्थान में बाकी बची। इस नहर के द्वारा राजस्थान के नौ जिलों, उनतीस कस्बों और तीन हजार छः सौ इकसठ गाँवों को पेयजल की आपूर्ति की जाती है। इस नहर को दो चरणों में पूरा किया गया, जो क्रमशः राजस्थान फीडर और मुख्य नहर है। एक तो इसको राजस्थान फीडर कहते हैं, जहां इसका जल उपयोग नहीं होता वो फीडर होता है, और दूसरा मुख्य नहर। राजस्थान फीडर जो आरंभिक स्थल से मसीता वाली हेड, मुख्य नहर मसीता वाली हेड से मोहनगढ़ के बिंदु तक, ये देखो ऐसे है ना अपने नहरें हैं ना ऐसी छोटी छोटी, आपके पास होगी छोटी छोटी नहर है ऐसी। भाग क्रम से 204 किलोमीटर है। देखो राजस्थान फीडर यानी इंदिरा गांधी नहर फीडर की लंबाई कितनी है, 204 किलोमीटर, और बाकी की कितनी है, 445 किलोमीटर। इस नहर के द्वारा थार के मरुस्थल में सिंचित क्षेत्र का विकास करने के उद्देश्य से विभिन्न शाखाएं और लिफ्ट नहरें निकाली गई है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा की ओर, अंतर्राष्ट्रीय मतलब पाकिस्तान के पास पास है ना, जैसे गंगानगर के लगता है, बीकानेर के, जैसलमेर के, बाड़मेर के, यहाँ पाकिस्तान की सीमा लगती है, तो वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा हुई। अर्थात पश्चिमी सीमा पर नौ शाखाएं ढाल के अनुरूप और पूर्व की ओर अधिक ऊंचाई होने के कारण जल ऊपर उठाकर छोटी नहरों में डाला जाता है। लिफ्टें बनी होती है, लिफ्टों से पानी उठाया जाता है, इसे लिफ्ट नहर कहा जाता है। इन लिफ्ट नहरों के माध्यम से विभिन्न कस्बों और शहरों को पेयजल उपलब्ध करवाया जाता है। लिफ्ट नहरों की कुल संख्या सात है। इस नहर के माध्यम से सत्रह पॉइंट इकतालीस करोड़ हेक्टेयर भूमि को सिंचित किया जाएगा। कितना? सत्रह पॉइंट इकतालीस हेक्टेयर, इकतालीस करोड़ हेक्टेयर, ध्यान रखना। इस अब इस परियोजना को बाड़मेर के गडरा रोड तक बढ़ाया गया है। एक है माही बजाज सागर परियोजना। माही बजाज राजस्थान और गुजरात की यह संयुक्त परियोजना विंध्याचल पर्वत से निकलने वाली माही नदी पर उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रारंभ हुई। इस यह परियोजना इस नदी के प्रवाह मार्ग में डूंगरपुर और बांसवाड़ा के आदिवासी क्षेत्रों के आर्थिक विकास हेतु सिंचाई और विद्युत सुविधाओं के विकास हेतु प्रारंभ की गई है। इस योजना के अंतर्गत राजस्थान के बांसवाड़ा के बोरखड़ा नामक स्थान पर माही बजाज सागर बांध बनाया गया है और गुजरात में गुजरात सरकार की लागत से कडाना बांध बनाया गया, कडाना, ठीक है। नहर प्रणाली को विकसित करने के उद्देश्य से मुख्य बांध से 500 मीटर नीचे कागदी पिकअप बांध बनाया गया है और विद्युत तंत्र के विकास हेतु मुख्य बांध पर दो विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है। अगली परियोजना है बिसलपुर परियोजना उन्नीस सौ सतानवे से उन्नीस सौ अठानवे। यह बहुउद्देशीय जल परियोजना सिंचाई और पेयजल इस योजना में टोंक जिले के टोडा रायसिंह कस्बे के पास बिसलपुर स्थान पर बनास नदी पर पाँच सौ चौहत्तर मीटर लंबा और उनचालीस पॉइंट पाँच मीटर ऊंचा बांध बनाया गया है।
इस बाँध के दाएँ और बाएँ किनारे से दो नहरें निकाली गई है। इस योजना के माध्यम से सवाईमाधोपुर ज़िले को सिंचाई, जयपुर शहर, अजमेर, केकड़ी, सरवाड़, ब्यावर और रास्ते में आने वाले गाँव को पेयजल आपूर्ति व टोंक ज़िले के दो सौ छप्पन गाँवों में सिंचाई हेतु जल उपलब्ध करवाया जाएगा। राजस्थान की अन्य परियोजनाएँ, जाखम परियोजना। जाखम जाखम परियोजना जाखम नदी पर है। जाखम नदी पर चित्तौड़गढ़ और उदयपुर व प्रतापगढ़ के आदिवासी क्षेत्रों में विकास हेतु सिंचाई योजना के लिए अनूपपुरा में जाखम बाँध बनाया गया है। इससे तेरह किलोमीटर दूर नागरिया गाँव में पिकअप से नहर प्रणाली का विकास किया गया है। एक है सोम अम्मा कमला परियोजना। सोम नदी पर बागड़ क्षेत्र के सिंचित क्षेत्र विकास हेतु कमला अम्मा गाँव में बाँध का निर्माण किया गया है, जिससे डूंगरपुर ज़िले की आसपुर, उदयपुर की सलूम्बर तहसील के गाँव को सुविधा उपलब्ध होती है। डूंगरपुर का तो है आसपुर और उदयपुर की सलूम्बर तहसील के गाँव को क्या है, सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होती है। फिर है मेजा बाँध। भीलवाड़ा ज़िले की मांडलगढ़ तहसील के मेजा गाँव में कोठारी नदी पर सिंचाई के लिए मेजा बाँध बनाया गया है। बाँध से मत्स्य पालन और नहर प्रणाली का क्या हुआ है, विकास हुआ है। सिद्धमुख परियोजना। रावी व्यास के अतिरिक्त जल का उपयोग गंगानगर और हनुमानगढ़ की नोर बादरा, चूरू ज़िले की तारानगर और राजगढ़ तहसीलों में तैतीस हजार हेक्टेयर भूमि को सिंचित करने में इस परियोजना में किया जाता है। नर्मदा परियोजना। सरदार सरोवर बाँध के जल से बाड़मेर और जालोर को पेयजल की आपूर्ति होती है। उसके बाद में जवाई बाँध परियोजना। पश्चिमी राजस्थान में लूणी की सहायक जवाई नदी पर एरनपुरा पाली में बाँध बनाया गया है। कहाँ पे? एरनपुरा पाली में जवाई नदी पर। इससे एक सौ छिहत्तर किलोमीटर नहर निकालकर पाली व जालोर ज़िले में क्या होती है, सिंचाई होती है। पांचना बाँध। पांचना का मतलब पाँच नदियों के संगम पर बना पांचना बाँध। करौली ज़िले में गुड़ला गाँव के समीप, कहाँ पे? करौली ज़िले में गुड़ला गाँव के समीप पाँच नदियों बरखेड़ा, भद्रावती, माची, बेसावट, अट्टा। कौन कौन सी नदियाँ हैं? बरखेड़ा, भद्रावती, माची, बेसावट व अट्टा के संगम पर मिट्टी का बाँध बनाया गया, जिससे टोडा भीम, हिंडौन, गंगापुर के गाँव को सिंचित किया जाता है। उपरोक्त परियोजनाओं के अलावा भी लगभग 40 लघु परियोजनाएँ राजस्थान के विभिन्न भागों में क्रियाशील है, जिससे स्थानीय स्तर पर बेहतर जल के प्रबंधन का कार्य किया जाता है। ठीक है, अब आती है जल संरक्षण। किसी स्थान पर वर्षा जल का उचित जल प्रबंध कर संग्रहण करना ही उस स्थान का जल संग्रहण, जल का सदुपयोग करना, ताकि मानसून काल के अतिरिक्त जल को बांधों, तालाबों, झीलों अथवा छोटे जल स्रोतों में इकट्ठा करके शेष अवधि में प्रयोग लिया जा सके।
भारतीय संस्कृति में जल को अमृत के समान माना है, जिसके प्रति संवेदनशीलता के कारण देश के शासकों, सेठ साहूकारों, स्थानीय नागरिकों ने गाँव और नगरों में कुएँ, बावड़ी, तालाब, झीलों का निर्माण कराया। प्राचीन भारत में जल संरक्षण के प्रति सद्भावना थी। इसी कारण भारत में सिंधु सभ्यता की खुदाई से कुंड, कूप और नहरों के साक्ष्य मिले हैं। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार, याद है क्या कौटिल्य का अर्थशास्त्र? जो पहला पहला पार्ट पढ़ा था हमने, कौटिल्य का अर्थशास्त्र। किसका सेना प्रधानमंत्री था ये? चंद्रगुप्त मौर्य का। चंद्रगुप्त मौर्य ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। दक्षिण भारत में चालुक्य शासकों द्वारा विभिन्न एनिकेटों और बांधों का निर्माण करवाया गया। राजस्थान में जल संरक्षण के प्रति संवेदनशीलता परंपरा रही है, क्योंकि वर्षा की कमी, सूखे की आशंका यहाँ हमेशा से बनी रही। इसी कारण स्थानीय राजाओं तथा साहूकारों द्वारा बावड़ी, झालरा, नाड़ी, कुएँ, कुई तथा जोड़ों का निर्माण करवाया गया है, जो कि स्थानीय जनता के पेयजल स्रोत रहे हैं। साथ ही छोटे व बड़े बाँध, खड़ीन तथा एनिकेट पेयजल के साथ साथ सिंचाई के लिए भी उपयोगी रही हैं। तो ये हो गया जल संरक्षण। अब राजस्थान में जल संरक्षण के कौन कौन से तरीके अपनाए जाते हैं उनकी बात करेंगे। जैसे बावड़ी हो गया, तालाब हो गया, झीलें हो गई, फिर नाड़ी हो गई, टांका हो गया, जोहड़ हो गया, खड़ीन हो गया, बेरी या छोटी कुई होगी, और एक योजना है मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो एक दिन का पाठ हमारा और बच जाता है और विद्यालय भी आपका लगना शुरू हो चुका है, बहुत सारे विद्यार्थी आने शुरू हो चुके हैं, लेकिन अब दो तारीख से सही रूप से ये शुरू हो जाए।